नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका UMANG academy A to Z में। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो हम बात करेंगे E V S M C Q thirteen है जी। इसके पहले बारह एम सी क्यू जो अपलोड कर चुका हूँ। कुल पाँच सौ क्वेश्चन की जो आपकी सीरीज है उसका जो तेरहवां पार्ट है, इसमें आप देखेंगे तीस क्वेश्चन। तीस क्वेश्चन में से आपके कितने सही होते हैं वो कमेंट बॉक्स से कमेंट कीजिए। इसमें एक क्वेश्चन पूछा जाएगा तो उसका आपको जवाब देना है कि उसको क्या किस प्रकार से उसका जवाब, सही जवाब क्या होगा। ठीक है, तो सबसे पहला इसमें क्वेश्चन दिया हुआ, कपास और जूट किस प्रकार की फसलें हैं? दलहनी फसलें हैं, तिलहन या फिर रेशेदार या फिर पेय फसलें हैं। तो क्या है, जो कपास और जूट है वो रेशेदार फसलें हैं, इसके रेशे जो हैं इसका उपयोग किया जाता है कपास और जूट का। तो पहले का जो है सा ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाय कहवा किस प्रकार की फसलें? चाय जैसे चाय है और कहवा है किस प्रकार की फसलें हैं? तो रेशेदार, पेयजल, तिलहन और दलहन। तो क्या किस प्रकार की ये क्या है, पेय पदार्थ, मतलब चाय जो होती है पी या पीने के लिए बनाते हैं, कहवा जो है पीने के लिए बनाया जाता है। अब आपको कमेंट बॉक्स से कमेंट करना है जो कहवा है वो किस राज्य में प्रमुख रूप से उपयोग किया जाता है पीने के लिए। ठीक है, ये यदि आपने एन सी ई आर टी के जो नोट्स हैं उसमें कक्षा चार पाँच छः जो तीन चार पाँच है उसमें से किसी न किसी में बताया होगा मैंने, तो वहाँ से यदि आपने नहीं देखे हम नोट्स तो देख सकते हैं। शॉर्ट नोट्स हैं, कक्षा तीन के हैं, चार के हैं और पाँच के भी हैं। ठीक है, कक्षा छः के भी आपको मिलेंगे लेकिन उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, अभी नोट्स इसके तैयार हो रहे हैं। तो पेय पदार्थ हैं, लेकिन इसका सही जवाब बताना है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि किस राज्य में कहवा का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है three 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 six three, चाय की फसल किस राज्य में सबसे अधिक होती है? असम, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर। तो चाय की फसल जो होती है वो सबसे ज़्यादा होती है वो असम में होती है। ठीक है, सबसे ज़्यादा काय में होती है, कहाँ पर होती है? असम में होती है। आपको एक और क्वेश्चन देता हूँ कि जो सोयाबीन है, ठीक है, क्या है? सोयाबीन। सोयाबीन का उत्पादन सबसे ज़्यादा किस राज्य में होता है? सोया स्टेट के नाम से भी जाना जाता है। इसके लिए चार ऑप्शन आपके पास हैं, असम है, मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है और जम्मू कश्मीर है। सोयाबीन सबसे ज़्यादा कहाँ पर उत्पादित होता है? दो ऑप्शन, दो क्वेश्चन दे दिए मैंने आपको कमेंट बॉक्स से कमेंट करने के लिए। अब आगे देखते हैं, आगे क्या है, गन्ने का उत्पादन सबसे अधिक खालिस्तान में होता है, उत्तर प्रदेश में, बिहार में, गुजरात में और केरल में। तो सबसे ज़्यादा जो गन्ने का उत्पादन होता है वो होता है आपका उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू किस प्रकार की फसल है? तंबाकू जो है किस प्रकार की फसल है? रबी की है, खरीफ की है, जायद की है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो तंबाकू है वो है आपकी रबी की फसल है। क्या है? रबी की फसल है। रबी मतलब जो ठंडियों का सीजन होता है उसमें बोई जाती है, गर्मियों के सीजन में काटी जाती है। ग्रीष्म ऋतु में पैदा की जाने वाली सब्जियां रबी की फसल है, जायद की फसल है या फिर खरीफ की फसल है, इनमें से कोई नहीं। तो जो ग्रीष्म ऋतु में पैदा की जाती हैं सब्जियां, जो ग्रीष्म ऋतु में पैदा की जाती हैं वो होती हैं जायद की फसलें कहलाती हैं। फसलें तीन प्रकार की होती हैं, रबी की फसल, जायद की फसल और खरीफ की फसल। जो बरसात में बोई जाती है वो खरीफ की फसल है, जो जो ठंडियाँ बोई जाती हैं वो रबी की फसल है, जो गर्मियाँ बोई जाती हैं वो क्या है, जायद की फसलें हैं, तो याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गन्ना, सोयाबीन, काफ़ी, जूट किस प्रकार की फसलें हैं? नगद फसलें हैं या फिर जायद जायद फसल रबी की हैं, उपयुक्त सभी हैं। तो गन्ना, सोयाबीन, काफ़ी और जूट ये क्या है, नकद। नकद लिखा है, कहीं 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 पर क्या मिल जाएगा आपको, नगद, नकदी, नकदी भी लिखा हो जाता है। तो क्या है, नकदी फसलें हैं ये, जिसको याद रखिए। पहला क्वेश्चन है यहाँ, पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। आसाम का चाय उत्पादन में स्थान है, कौन सा स्थान है भैया, द्वितीय, प्रथम, तृतीय या फिर पांचवा। तो असम का चाय उत्पादन में जो स्थान है वो प्रथम स्थान है। सबसे ज़्यादा चाय जो है असम में उत्पादित की जाती है, इसलिए वहाँ पर क्या है, प्रथम स्थान पर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोयाबीन उत्पादन में मध्य प्रदेश का कौन सा स्थान है? द्वितीय स्थान, तृतीय स्थान, प्रथम स्थान या फिर सातवां स्थान है। तो सोयाबीन का जो प्रथम स्थान वो कौन सा है, प्रथम स्थान है मध्य प्रदेश में। जो सोयाबीन होता है सबसे ज़्यादा उगा, उगाया जाता है, ठीक है, तो इसका प्रथम स्थान है। आपके जो कमेंट बॉक्स आपको करना था, यहाँ पर आपको क्वेश्चन भी मिल गया, तो उसका ऑप्शन बताना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ थ्री सेवेंटी क्वेश्चन दिया है, जूट उत्पादन में पश्चिम बंगाल का कौन सा स्थान है? जूट उत्पादन में पश्चिम बंगाल का कौन सा स्थान है? तृतीय स्थान है, द्वितीय स्थान है या फिर प्रथम स्थान है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो पश्चिम बंगाल में जो है जूट उत्पादन का कौन सा द्वितीय स्थान है, बाईस का क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, दूसरा स्थान पर है। नेक्स्ट है, महाराष्ट्र का ज्वार उत्पादन में कौन सा स्थान है? तृतीय, द्वितीय, प्रथम या फिर आठवां। तो महाराष्ट्र का जो इसमें उत्पादन में कौन सा स्थान है वो है प्रथम। जूट ज्वार उत्पादन में महाराष्ट्र का सबसे पहला स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उर्वरकों के अत्यधिक उपयोग का क्या परिणाम होता है? यदि आप उर्वरकों का अत्यधिक उपयोग करेंगे, मोस्टली रसायन उर्वरक जो होते हैं वो रासायनिक होते हैं, वो खाद जो होती है वो जैविक होती है, याद रखिएगा। इस प्रकार से क्वेश्चन हमेशा डाउट में कर देते हैं आपको, तो उर्वरक को याद रखिए कि उर्वरक जो होते हैं वो रासायनिक होते हैं। मृदा को अधिक उर्वरक करना, कर, करना दे, करना देते हैं या फिर करते हैं। मृदा में दीर्घकालिक उर्वरता कायम रखने में सहायक होता है। प्रदूषण उत्पन्न करते हैं, फसल संरक्षण में सहायक होता है। तो उर्वरकों का अत्यधिक प्रयोग जो होता है वो परिणाम है उसका प्रदूषण उत्पन्न करता है। आपने देखा है कई प्रकार के प्रदूषण होते हैं, खेत मतलब मिट्टी प्रदूषित होता है, अम्लीय हो जाती है या फिर क्षारीय हो जाती है, तो इस प्रकार की जो समस्या उसमें उत्पन्न होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल वार्मिंग का प्रमुख कारण। ग्लोबल वार्मिंग का प्रमुख कारण क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, मीथेन गैस है, क्लोरोफ्लोरो गैस है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो कौन सी गैस है जो ग्लोबल वार्मिंग है? ग्लोबल वार्मिंग है उसका सबसे जो मुख्य रूप से कारण है वो है कार्बन डाइऑक्साइड गैस। क्या है? Carbon dioxide gas. तो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, सही हो जाएगा। आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दी कर दिया करें, और जो क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसका कमेंट जरूर कीजिए, बहुत कम लोगों के कमेंट आते हैं। अम्ल वर्षा का प्रमुख कारण क्या है? अम्ल वर्षा जो होती है उसका प्रमुख कारण क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड तथा ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल, सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका सही जवाब जो है वह है तीसरा। क्या है तीसरा? इसका सही जवाब है सल्फर डाइऑक्साइड।
और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जो है इसका सही जवाब है जो मुख्य रूप से अम्ल वर्षा के लिए उत्तरदायी होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री सेवेंटी फाइव क्वेश्चन, वर्तमान में ग्रीन हाउस गैस की सांद्रता बहुत अधिक हो गई है, इसका कारण क्या है? रेफ्रिजरेटर का अधिक उपयोग, तेल व कोयले के अधिक ज्वलन, वनों का अधिक कटना या फिर यह सभी। तो जो आपका इसका सही जवाब होगा वो कौन सा होगा? द. ये सभी जो कारण हैं वो ग्रीन हाउस गैस की सांद्रता जो बढ़ गई है, बहुत अधिक हो गई है, इसके लिए उत्तरदायी हैं, ये सभी कारण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीन हाउस प्रभाव की निरंतर वृद्धि का कारण है। ग्रीन हाउस प्रभाव की निरंतर वृद्धि का कारण, कारण क्या है? जीवाश्मी ईंधन को अत्यधिक जलाने, जलाने से, वनोन्मूलन से, औद्योगिक प्रदूषण से या फिर यह सभी। तो सबसे पहले इसमें इंपॉर्टेंट चीज ये आपको पता होना चाहिए, वनों उन्मूलन का मतलब होता है वनों का विनाश करना। क्या होता है? वनों का विनाश करना। इस तो इसमें क्या है, द ऑप्शन क्या है इसका सही हो जाए, क्योंकि ये सभी के सभी कारण जो हैं वो ग्रीन हाउस प्रभाव को प्रभावित करते हैं और ग्रीन हाउस प्रभाव में वृद्धि करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्राइट का नाइट्रेट के रूप में ऑक्सीकरण होता है प्रकाश संश्लेषी जीवाणु द्वारा, रसायन संश्लेषणी जीवाणु द्वारा, कार्बिक कार्बनिक पोषी द्वारा या फिर मृत पो-, पोषी द्वारा। तो नाइट्राइट का नाइट्रेट के रूप में, नाइट्राइट का नाइट्रेट के रूप में रूपांतरण होता है, वो होता है रसायन संश्लेषी जीवाणु द्वारा। किसके द्वारा होता है? रसायन संश्लेषण जीवाणु द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री सेवेंटी एट क्वेश्चन दिया हुआ, नाइट्रोजन यौगिकरण में परिवर्तन होता है। नाइट्रोजन का यौगिकरण में परिवर्तन होता है नाइट्रोजन का अमोनिया में, नाइट्रोजन का नाइट्रेट में, नाइट्रोजन का अमीनो अम्ल में, आ और बा दोनों में। इसका सही जवाब कौन सा होगा? द आ और बा दोनों। नाइट्रोजन का अमीनो में बदलना और नाइट्रोजन का नाइट्रेट में बदलना दोनों क्या है, यौगिकरण कहलाता है इसका। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बन चक्र में जीवाणु की भूमिका होती है। कार्बन चक्र आप जानते ही होंगे, उसमें जीवाणु की क्या भूमिका होती है? रासायनिक संश्लेषण द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड का स्थिरीकरण, प्रकाश संश्लेषण द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड का स्थिरीकरण, सकल मृत कार्बनिक पदार्थों का अपघटन या फिर इन सभी में। इसका जो सही जवाब होगा वो कौन सा हो जाएगा? द इन सभी में जो जी, जी कार्बन चक्र होता है इन सभी में जीवाणुओं की भूमिका होती है। ठीक है, तो इसका सही जवाब कौन सा होगा? द हो जाएगा सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है थ्री एट्टी क्वेश्चन दिए, वायुमंडल में किस घटक से ओजोन परत की हानि होती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आप नोट डाउन कर लीजिए क्योंकि हंड्रेड परसेंट इस प्रकार का क्वेश्चन पूछा ही जाता है। ठीक है, आपको आसान सा पूछा जाता है लेकिन इसको थोड़ा सा मैंने टफ किया है। Sulphur dioxide, carbon dioxide, carbon monoxide या फिर नाइट्रोजन ऑक्साइड व क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो इसका जो सही जवाब है कौन सा? द नाइट्रोजन ऑक्साइड और क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये दोनों ऐसी गैसें हैं जो कि ओजोन परत को हानि पहुंचाती है। सबसे ज़्यादा आपको ऑप्शन में क्लोरोफ्लोरोकार्बन मिलता है, जो बिल्कुल सरल क्वेश्चन है, लेकिन नाइट्रोजन ऑक्साइड जो होती है इसके कारण भी ओजोन परत को क्षति पहुंचती है। तो थ्री एट्टी का जो होगा द इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हो, वैश्विक तापमान को कम करने के लिए बनी क्योटो संधि रूस के हस्तांतरण अंत कब लागू हुई? मतलब जो क्योटो संधि वो कब लागू हुई थी? सोलह फरवरी दो हज़ार चार को, सोलह फरवरी दो हज़ार पाँच को, सोलह फरवरी उन्नीस सौ को या फिर सत्रह फरवरी उन्नीस सौ संतानवे को। ठीक है, तो कब लागू हुई थी? सोलह फरवरी दो हज़ार पाँच को ये लागू हुई थी, तो इसको आपको याद रखना है। कब हुई थी? सोलह फरवरी दो हज़ार पाँच को इसको लागू किया गया था। तो इसका दूसरा सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, ओजोन की परत। ओजोन की परत वायुमंडल के ऊपरी ऊपर मौजूद होती है, वायुमंडल के नीचे मौजूद होती है, उपयुक्त दोनों में मौजूद रहती है या फिर वायुमंडल के नीचे और थल मंडल के ऊपर होती है। तो कहाँ पर होती है? जो वायुमंडल की परत होती है वो ओजोन परत जो होती है वायुमंडल के ऊपर मौजूद होती है। जो भी वायुमंडल होता है आपका उसके ऊपर होती है। यदि मंडल की बात करें तो ताप समताप मंडल में होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्ल वर्षा का मुख्य अवयव है। अम्ल वर्षा आपको पता है किस किस कारण होती है, इसका मुख्य अवयव क्या क्या सबसे ज़्यादा मुख्य रूप से जो भूमिका निभाता है वो कौन सा है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल, एसिटिक अम्ल या फिर कार्बोनिक अम्ल। तो इसका जो सही जवाब है वो कौन सा है? सल्फ्यूरिक अम्ल। सल्फ्यूरिक अम्ल जो है मुख्य रूप से इसका अवयव है अम्ल वर्षा का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, ओजोन संस्तर का निम्नांकित में से क्या प्रभाव है? सूर्य की पराबैंगनी विकिरण से रक्षा, अल नीलो के कुप्रभाव से रक्षा करना, और व दोनों से या फिर अम्ल वर्षा से रक्षा करना। तो इसका जो सही जवाब होगा वो आ, सूर्य की पराबैंगनी विकिरण से रक्षा करना ओजोन संस्तर का मुख्य रूप से प्रभाव है या, या उसका कार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करूं, पारिस्थितिकी तंत्र में उच्चतम पोषण स्तर प्राप्त होता है, किसको प्राप्त होता है? शाकाहारी को, मांसाहारी को, अपघटक को या फिर सर्वाहारी को। तो सर्वोच्चतम मतलब उत्तम पोषण स्तर जो प्राप्त होता है वो होता है सर्वाहारी को, क्योंकि जो सभी को खा जाता है, चाहे वो पेड़ पौधे हों, जीव जंतु हो, चाहे मांसाहारी हो, मांसाहारी को चाहे शाकाहारी, सभी को खाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्ध जीवन की उत्पत्ति कहाँ पर हुई है? भूमि पर हुई है, नदी में हुई है, सागर में हुई है, फिर हवाई द्वीप में हुई है। तो कहाँ पर हुई है? सागर में हुई है। कहाँ पर? सागर में हुई है अर्ध महाद्वीप, अर्ध जीव की उत्पत्ति। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है 387 है, फूलों की घाटी कहाँ पर स्थित है? फूलों की घाटी कहाँ पर स्थित है? गढ़वाल हिमालय, बिरुंगा पर्वत में, जम्मू कश्मीर में, हवाई द्वीप में। तो कहाँ पर है? गढ़वाल हिमालय में जो है फूलों की घाटी प्रसिद्ध है वहाँ के लिए। इसका जो सही जवाब है पहला हुआ। प्रथम ओजोन क्षेत्र 1985 में कहाँ देखा गया था? देखो इसके लिए मैं आपको बताता हूँ, बहुत सारे बच्चों में अभी इस कमेंट आ सकते हैं कि मतलब सर 1985 में था कि 1980 में था। तो 1980 में भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, लेकिन यदि 1980 और 85 दोनों दिया है तो 85 उसमें से सही जवाब होगा 1985। लेकिन यदि 85 नहीं है तो 80 कीजिएगा आप, ठीक है, इसको याद रखिए। कहाँ पर देखा गया? उत्तरी ध्रुव में देखा गया, अंटार्कटिका में देखा गया, दक्षिणी ध्रुव में देखा गया, फिर अफ्रीका में। मैं क्वेश्चन ऐसे देने की कोशिश करता हूँ तो आपके उसमें कम से कम दो क्वेश्चन तो कंप्लीट हों। यदि मैं इसमें क्वेश्चन इस प्रकार से दे देता कि कहाँ पर देखा गया तो आपका सिर्फ अंटार्कटिका, इसका सही जवाब क्या हो जाता है? अंटार्कटिका। लेकिन इसमें मैंने एक चीज़ और दी है कि उन्नीस सौ पचासी में, तो उन्नीस सौ पचासी में आपको सन भी याद रहेगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन को थोड़ा सा समझिए, क्वेश्चन नोट कीजिए, अपने रजिस्टर में जो आपसे क्वेश्चन नहीं बनते उनको नोट कर लीजिए, ठीक है। तो अंटार्कटिका में देखा गया पहला। कौन सा ओजोन परत के रिक्तीकरण के लिए उत्तरदायी नहीं है? मतलब ओजोन परत के क्षरण के लिए उत्तरदायी नहीं।
प्रशीतकों में प्रयुक्त होने वाली सी एफ सी ट्वेल्व, विलायक के रूप में प्रयुक्त मेथिल क्लोरोफार्म, या फिर अग्निशामक प्रयुक्त हेलाइन बारह सौ ग्यारह, या फिर नाइट्रस ऑक्साइड। तो जो ओजोन परत को क्षति नहीं पहुंचाता वो क्या है? वो है मेथिल क्लोरोफार्म। क्लोरोफार्म आप जानते हैं कि जब भी हॉस्पिटल हॉस्पिटल वगैरह में यूज किया जाता है, मेडिकल लाइन में इसका यूज किया जाता है। आप जनरली पिक्चर विक्चर में देखते हैं कि क्लोरोफॉर्म लिया, उसके रुमाल में लेकर के उसके नाक पर रख दिया तो वो बेहोश हो गया। लेकिन अब ऐसा मिलता नहीं है जनरली, लेकिन उसका उपयोग होता है क्योंकि मेडिकल में होता है, ऑपरेशन थिएटर में इसका उपयोग किया जाता है। तो क्या होता है, क्लोरोफॉर्म जो है इसको हानि नहीं पहुंचाता है काय को, ओजोन परत को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतिम लास्ट क्वेश्चन है इस practice test का। हॉट स्पॉट एक विशेष क्षेत्र है जिसमें एक पर्यटक स्थल है, एक रेगिस्तान है, एक एंडो एंडोमिक प्रजाति की अधिक संख्या वाला स्थान है, एक गर्म पानी का झरना है। तो I hope आपको जो प्रैक्टिस सेट पसंद आया होगा और इस प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने में बहुत अच्छे लग रहे होंगे, क्वेश्चन आपके काफ़ी क्लियर हो रहे होंगे। यदि वीडियो अच्छे लगते हैं तो इसको लाइक जरूर कर दें, क्वेश्चन पूछा है मैंने उसका कमेंट जरूर दीजिए, और किसी और अन्य विषय का यदि आप प्रैक्टिस सेट चाहते हैं तो उसके लिए भी कमेंट बॉक्स कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और बाल विकास के जो ओल्ड ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं वो कंप्लीट करवा रहा हूँ इस समय पर अभी, और साथ ही साथ में आपको कुछ समय बाद मैथ की क्लास अभी फिर से स्टार्ट हो जाएगी। अभी कुछ दिन के लिए बंद है मैथ की क्लास, पाँच छः दिन के लिए, इसके बाद फिर से स्टार्ट हो जाएगी। तो मैथ का जो बेसिक है जो एम पी टेट का, उसके बाद फिर उसका जो प्रैक्टिस सेट होगा, प्रैक्टिस सेट होगा सी टेट लेवल का होगा, एम पी टेट लेवल का मतलब सभी टेट लेवल का प्रैक्टिस सेट बनाऊंगा, जो कि क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछे गए हैं वो सभी क्वेश्चन करवाऊंगा। ठीक है, इस क्वेश्चन का सही जवाब क्या होगा, वो होगा सा, एक एंडेमिक प्रजातियों की अधिक संख्या वाला स्थान जो होता है एक हॉटस्पॉट कहा जाता है। ठीक है, तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।